हैं। ओम शांति बाप दादा मधुबन। तारीख है 22 मार्च 2024। शिव बाबा के महावाक्य है, बाबा बोले, मीठे बच्चे, जितना समय मिले अंतमुखी रहने का पुरुषार्थ करो, बाहर मुक्ता में न आओ, तब ही पाप कटेंगे। तो बाहर मुक्ता में क्या होता है, हम ज्यादा बोलते हैं और बोलने से क्या होता है, विकर्म बन जाते हैं। तो बाबा कहते हैं जितना हो सके अंदर अंतमुखी रहो, तो क्या होता है कि अंदर आत्मिक स्वरूप में रहने से बाबा की याद बढ़ जाएगी। आत्मा अपने को समझना है और परमात्मा के साथ कनेक्शन जोड़ना है, तो उससे क्या होता है, हमारा पुरुषार्थ भी बढ़ेगा, शांति भी फैलेगी वातावरण में, और हमारे पाप भी जो किए हुए हैं हमने पिछले तिरसठ जन्मों से, वो कटते जाएंगे। आज का प्रश्न है, चढ़ती कला का पुरुषार्थ क्या है जो बाप हर बच्चे को सिखलाते हैं? उत्तर है, पहला, बच्चे चढ़ती कला में जाना है तो बुद्धि योग एक बाप से लगाओ। फलाना ऐसा है, यह ऐसा करता है, इसमें यह अवगुण है, इन बातों में जाने की दरकार नहीं। अवगुण देखने से मुंह मोड़ लो। दूसरी पॉइंट है, कभी भी पढ़ाई से रूठना नहीं। मुरली में जो अच्छी अच्छी पॉइंट्स हैं उन्हें धारण करते रहो, तभी चढ़ती कला हो सकती है। तो चढ़ती कला का पुरुषार्थ क्या है? पहले तो हमें अंतमुखी रहना है, माना कि सिर्फ अपने बुद्धि योग एक बाप से लगाना है। फलाना बाबा कहते ऐसा करता है वैसा करता है, उसमें क्या अवगुण है, बाबा कहते उसमें जाने की दरकार नहीं है। हमें देखना है तो अपने में ही जांच करके देखनी है कि हम में क्या अवगुण है, हम कैसे बाबा की श्रीमत फॉलो करके देवी गुण धारण कर सकते हैं। हमें दूसरों को देखना ही नहीं है। बाबा कहते हैं अवगुण देखने से मुंह मोड़ लो, माना अवगुण की तरफ देखो ही नहीं। कभी भी बाबा कहते हैं दूसरी पॉइंट, कभी भी पढ़ाई से रूठना नहीं, चाहे किसी भी किसी से थोड़ी ऊपर नीचे हो जाए, मतभेद हो जाए ब्राह्मण परिवार में भी, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि उसके मतभेद में आकर हम बाबा की पढ़ाई छोड़ दें। बाबा कहते हैं मुरली में जो अच्छी अच्छी पॉइंट्स है उन्हें धारण करते रहो, तभी चढ़ती कला हो सकती है। ओम शांति। अभी यह है ज्ञान का क्लास और सवेरे योग का क्लास। योग कौन सा? तो अभी ज्ञान का क्लास माना अभी मुरली क्लास चल रही है, और सवेरे योग का क्लास माना अमृत वेले हम बाबा के साथ योग करते हैं। योग माना बाबा की याद में बैठते हैं, बाबा के साथ रूह रिहान करते हैं हम। तो बाबा कहते हैं योग कौन सा, क्योंकि यहाँ बहुत डिफरेंसेस होते हैं योग में दुनिया वालों के शब्द में।
बाबा कहते हैं यह बहुत अच्छी रीति समझाना है क्योंकि बहुत मनुष्य हठ योग में फंसे हुए हैं, जो हठ योग मनुष्य सिखलाते हैं। यह है राजयोग जो परमात्मा सिखलाते हैं, क्योंकि राजा तो कोई है नहीं जो राजयोग सिखलावे। यह लक्ष्मी नारायण भगवती भगवान है, राजयोग सीखे तब तो भविष्य में भगवती भगवान बने। यह है ही पुरुषोत्तम संगम युग की समझानी। तो ऐसा कोई स्कूल है नहीं जहाँ कोई राजयोग सिखा सकता हो। राजयोग माना कैसे हम राजाई राजाई पद पा सके, कैसे हम राजा बन सके। हाँ, जो राजाओं के कुल के होते हैं, royal family के होते हैं, वो उन स्पेशल स्कूलों में पढ़ने के लिए जाते हैं जहाँ सब रॉयल बच्चे आते हैं। लेकिन राजा कैसे बनना वो कोई भी दुनिया की कोई भी स्कूल में नहीं सिखा सकते कोई। यहाँ सिर्फ एक ही परमात्मा आके हमें कैसे राजा बन, बनना है, राजा महाराजा ना वो महाराजा वो परमात्मा आके सिखलाते हैं। तो बाबा कहते हैं लक्ष्मी नारायण बन भी भगवान भगवती है, वो कैसे बने वो भी हमें उसके बारे भी हमें पता है और हमें दूसरों को बताना है। यह है ही संग, पुरुषोत्तम संगम युग की समझानी। इसको कहा जाता है पुरुषोत्तम। पुरानी और नई दुनिया का बीच डिफरेंस, दोनों के बीच में अभी क्या है, पुरुषोत्तम संगम युग। पुरानी दुनिया कलयुग और नई दुनिया सतयुग, उसके बीच का जो आखिर का टाइम है वो है संगम युग। पुराने मनुष्य और नए देवताएं, इस समय सभी मनुष्य पुराने हैं। नई दुनिया में नई आत्माएं देवताएं होते हैं। वहां मनुष्य नहीं कहेंगे, भल है मनुष्य परंतु देवी गुणों वाले हैं, इसलिए देवी देवता कहा जाता है। पवित्र भी रहते हैं। बाप बच्चों को समझाते हैं काम महाशत्रु है। यह रावण का पहला पहला भूत है। कोई बहुत क्रोध करते हैं तो कहा जाता है भो भो क्यों करते हो। देखो बाबा अभी एक ऑलमोस्ट एक वीक होने को आया, बाबा क्रोध के बारे में कहते हैं। तो बाबा कहते हैं अगर कोई किसी में बहुत ज्यादा क्रोध है तो क्या कहते हैं, भो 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 क्यों करते हो। यह दो विकार बड़े शत्रु है, कौन से? काम और क्रोध। लोभ मोह के लिए भो भो नहीं कहेंगे। मनुष्यों में साइंस गमन के कारण क्रोध कितना है यह भी बहुत नुकसानकारक है। काम का भूत आदि मध्य अंत दुख देने वाला है। एक दो पर काम कटारी चलाते हैं। यह सब बातें समझकर फिर औरों को समझानी है। तुम्हारे सिवाय बाप से वर्षा लेने का सच्चा रास्ता तो कोई बतला ना सके, सॉरी कोई बतला ना सके, तुम बच्चे ही बता सकते हो। बेहद के बाप से इतना बड़ा वर्षा कैसे मिलता है? जो किसको समझा नहीं सकते तो जरूर पढ़ाई पर ध्यान नहीं है। तो अगर हम किसी को समझा नहीं सकते माना हम पढ़ाई खुद ही नहीं कर रहे, अगर हम नहीं पढ़ रहे अच्छी तरह से तो दूसरों को कैसे समझा पाएंगे।
तो बाबा कहते हैं जो किसी को समझा नहीं सकते तो जरूर पढ़ाई पर ध्यान नहीं है, बुद्धि योग कहाँ भटकता है, युद्ध का मैदान है ना। ऐसे कोई मत समझे, सहज बात है। मन के तूफान व विकल्प ढेर के ढेर न चाहते हुए भी आएंगे, इसमें मूंझना नहीं है, क्योंकि माया तो सामने रुस्तम से रुस्तम होकर लड़ने को आएगी। तो जितना हम बाबा के करीब जाएंगे उतना माया हमारे और करीब आएगी। तो बाबा कहते हैं उनसे डरना नहीं है, मूंझना नहीं है, योग बल से ही माया भागेगी। इसमें पुरुषार्थ बहुत है। धंधा धोरी में कितने थक जाते हैं क्योंकि देह अभिमान में रहते हैं। देह अभिमान के कारण बहुत बातचीत करनी पड़ती है। और आज बाबा ने ऊपर सार में टाइटल में ही क्या कहा, अंतर्मुख रहना है, माना साइलेंस में जितना हो सके रहना है। तो बाबा कहते हैं लेकिन क्योंकि धंधा धोरी करते हैं तो उसके कारण बहुत बातचीत करनी पड़ती है। बाप कहते हैं देही अभिमानी बनो। देही अभिमानी बनने से जो बाप समझाते हैं वही औरों को समझाएंगे। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। तो औरों को भी क्या समझाना है, पहले तो अपने को आत्मा समझना है और बाप को याद करना है। बाप ही शिक्षा देंगे कि बच्चे बाहर मुखी नहीं होना चाहिए, अंतर्मुखी होना है। भल कहाँ बाहर मुखी होना भी पड़े, फिर भी जितनी फुर्सत मिले कोशिश कर अंतर्मुखी होना चाहिए, तभी पाप कटेंगे। तो जहाँ जरूर है वहां बोलना है, पड़े तो बोलो, लेकिन अननेसेसरी मत बोलो। बाबा कहते हैं जितनी भी फुर्सत मिले कोशिश कर अंतर्मुखी होना चाहिए, तभी पाप कटेंगे, नहीं तो न पाप कटेंगे न ऊंच पद पाएंगे। जन्म जन्मांतर के पाप सिर पर है। सबसे जास्ती पाप ब्राह्मणों के है, उनमें भी नंबरवार है, क्योंकि हमने ही सबसे पहले जन्म लिया है, आदि से हम आते हैं, इसलिए बाबा कहते हैं सबसे जास्ती पाप ब्राह्मणों के हैं, उनमें भी नंबरवार है। जो बहुत ऊंच बनते हैं वही बिल्कुल नीच भी बनते हैं, क्योंकि आत्मा की क्वालिटी घिस गई, क्योंकि पहले से आए हुए हैं, इसलिए बैटरी बिल्कुल कम और डाउन। जो प्रिंस बनते हैं उनको ही फिर बेगर भी बनना है। प्रिंस माना जो सतयुग में प्रिंस थे। ड्रामा को अच्छी रीति समझना है, जो पहले आए हैं वह पिछाड़ी में आएंगे। तो बेगर बनना माना धन के हिसाब से नहीं, आत्मा की क्वालिटी के हिसाब से है कि जब जितनी आत्मा ऊंच पद माना सतो प्रधान ऊंची क्वालिटी की बनती है, उतनी ही आत्मा नीचे माना बगैर बन जाती है। तो यहाँ आत्मा की क्वालिटी की बात है, कोई स्थूल धन की बात नहीं है। ड्रामा को अच्छी रीति समझना है, जो पहले आए हैं वह पिछाड़ी में आएंगे, जो पहले पावन बनते हैं वही पहले पतित बनते हैं।
बाप कहते हैं मैं भी आता ही हूँ इनके बहुत जन्मों के अंत में, किनके? ब्रह्मा के बहुत जन्मों के अंत में, सो भी जब वानप्रस्थ अवस्था है, रिटायरमेंट एज है। इस समय छोटे बड़े सबकी वानप्रस्थ अवस्था है, क्योंकि अभी तो सबको जाने का टाइम हो गया है। बाप के लिए गायन भी है सर्व की सद्गति करने वाले, वह होती ही है पुरुषोत्तम संगम युग पर। यह पुरुषोत्तम संगम युग भी याद रखना चाहिए, क्योंकि जितना पुरुषोत्तम संगम युग को याद रखेंगे उतना हमें बाबा के साथ भी कनेक्शन होगा, क्योंकि बाबा भी सिर्फ एक ही बार पूरे कल्प में, साइकिल में एक ही बार आता है संगम युग पर। जैसे मनुष्य को कलयुग याद है, संगम युग सिर्फ तुमको याद है, क्योंकि हम बच्चों को ही अभी मालूम है कि ये संगम युग है, बाहर वालों के लिए तो अभी भी ये कलयुग ही चल रहा है। तुम्हारे में भी नंबरवार है, बहुतों को तो अपना गोरख धंधा ही याद रहता है, तो बाबा कहते ब्राह्मणों में भी नंबरवार है। बाहर से मोह हटा हुआ हो तो धारणा भी हो जाए, क्योंकि इतने अपने धंधे में लगे हुए हैं, तो बाबा कहते बाहर से मोह हटा हुआ हो तो धारणा भी हो जाए। एक कहावत है, अंत काल जो स्त्री सिमरे। जो गीत व श्लोक अच्छे अच्छे हैं जिनका हमारे ज्ञान से कनेक्शन है वह रखने चाहिए, बाबा कहते हैं। जैसे बाबा एग्जाम्पल देते हैं, छिछी दुनिया से जाना ही होगा, तो क्या है, जितना हम ये सॉन्ग सुनेंगे उतना हमें बाबा की याद ज्यादा रहेगी कि अभी देखो हमें घर जाना ही है। दूसरा, नयनहीन को राह दिखाओ, तो बाबा सब श्लोक के सॉन्ग्स के नाम दे रहे हैं। ऐसे ऐसे गीत अपने पास रखने चाहिए। बनाए तो मनुष्य ने है जिनको इस संगम का पता ही नहीं है। इस समय सब ज्ञान नयनहीन अंधे हैं। माना नयनहीन माना स्थूल आंखों की बात नहीं है, ज्ञान से सब अंधे हैं, किसी के पास अभी ज्ञान ही नहीं है। जब परमात्मा आए तब आकर राह दिखाए, अकेले को तो नहीं दिखाएंगे। यह है उनकी शिव शक्ति सेना। यह शक्ति सेना क्या करती है? श्रीमत पर नई दुनिया की स्थापना। तुम भी राजयोग सीखते हो जो भगवान के सिवाय कोई सिखला ना सके। भगवान तो निराकार है, उनको तो अपना शरीर है नहीं, बाकी जो भी है सब शरीरधारी है। ऊंच ते ऊंच तो एक बाप ही है जो तुमको पढ़ाते हैं। यह तो तुम ही जानो। तुम्हारे में भी नंबरवार है तो तुमको वार्निंग देनी चाहिए। तो हमारे में भी जो ब्राह्मण अलबेले बन जाते हैं तो बाबा कहते हैं उनको भी वार्निंग देनी चाहिए, बड़े बड़े अखबार अखबार में डालना चाहिए। मनुष्य जो योग सिखलाते हैं वह है हठ योग। राजयोग एक परमपिता परमात्मा बाप ही सिखलाते हैं जिससे मुक्ति, जीवन मुक्ति मिलती है।
हठ योग से दोनों नहीं मिलते, माना मुक्ति, जीवन मुक्ति हठ योग से नहीं मिल सकता। वह है हठ योग जो कि परंपरा से चला आता है, पुराना है, क्योंकि वो है सिर्फ अपना शारीरिक कंडीशन ठीक रखने के लिए होता है, फिजिकल एक्सरसाइज होता है हठ योग। यह राजयोग सिर्फ संगम युग पर बाप सिखलाते हैं। बाबा ने समझाया है जब भाषण करते हो तो टॉपिक्स निकालनी चाहिए। परसों की मुरली में भी था ना, किसी एक ही टॉपिक पर सबको डिस्कस करना है। तो बाबा ने, बाबा कहते हैं भाषण करते हो तो टॉपिक्स निकालनी चाहिए, परंतु ऐसे करते नहीं है। श्रीमत पर चलने वाले बहुत थोड़े हैं। पहले भाषण लिखो फिर पक्का करो तो याद आएगा। ऐसा नहीं कि कहीं जाए प्रिपरेशन करो की ना हो और ऐसे ही जाकर बोलने लगे तो कुछ होगा नहीं। तो बाबा कहते पहले भाषण लिखो, कौन सी टॉपिक पर करना है, फिर पक्का करो तो याद आएगा। तुमको ओरली भाषण करना है, तुमको पढ़कर तो सुनाना नहीं है। बाबा कहते हैं यहाँ कुछ मेमोराइज करके कुछ नहीं सुनाना है। कैसे सुनाना है? विचार सागर मंथन कर भाषण करने की ताकत उसमें रहेगी जो अपने को आत्मा समझकर फिर बोलते हैं। तो पहले क्या करना है, ये जो भी हर रोज मुरलियां हम सुनते हैं उसमें से बाबा के पॉइंट्स निकाल निकाल कर विचार सागर मंथन करना है और उसके बाद भाषण करने जाएंगे तो, तो भी कैसे आत-, अपने को आत्मा समझकर फिर बोलते हैं, तब भी बाबा कहते हैं भाषण में भी ताकत भरेगी। हम भाइयों को सुनाते हैं, ऐसे समझने से ताकत रहेगी। यह बहुत ऊंची मंजिल है ना। पान का बीड़ा उठाना मासी का घर नहीं है। पान का बीड़ा माना हमने स्वर्ग की स्थापना के लिए बाबा का मददगार हम बन गए हैं, तो बाबा कहते हैं वो कोई कम छोटी मोटी बात नहीं है, मासी का घर नहीं है। जितना तुम रुस्तम बनेंगे उतना माया का वार होगा, गारंटीड। अंगद व महावीर भी रुस्तम था, तब कहा रावण भी हमको हिलाकर दिखाए। यह स्थूल बातें नहीं है, यहाँ कोई स्थूल बातें नहीं है ऐसी कि कोई हमारा पैर आके हिलाने की कोशिश करे, नहीं। बाबा कहते जो भी होता होगा सटल में होगा, सूक्ष्म में होगा। माया आएगी, सूक्ष्म में वार करेगी। शास्त्रों में यह दंत कथाएं हैं। यह कान जो परमात्मा बाप का सुनहरी ज्ञान सुनने वाले थे, वह दंत कथाएं सुन सुनकर एकदम पत्थर बन गए। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, अपने कानों को हम पारस बना रहे हैं, क्योंकि अभी हम परमात्मा का ज्ञान सुनकर हमें जो पहले वो आदत थी, माना ये संगम युग की जो आदत थी परमात्मा का ज्ञान सुनने की, तो बाबा कहते द्वापर से हमने सब दंत कथाएं सुन सुनकर, माना शास्त्रों में लिखा लिखा हुआ सब सुन सुनकर हमारी बुद्धि क्या है, हमारे कान भी पत्थर बन गए हैं। भक्ति मार्ग में माथा भी घिसाया तो पैसा भी गवाया, एक जगह से दूसरी जगह भटकते रहे तीर्थ यात्रा करते करते, सीढ़ी नीचे नीचे ही उतरते आए। चौरासी जन्मों की भी कहानी है ना।
जो भी भक्ति की है नीचे ही उतरे हैं। अब बाप ऊपर चढ़ना सिखलाते हैं तो भक्ति करते आए, जो अच्छा है बुरा नहीं है बिल्कुल, लेकिन हुआ क्या, नीचे ही उतरते आए। अब तुम्हारी चढ़ती कला है, क्योंकि अब बाप आकर हमें ऊपर चढ़ना सिखाते हैं, इसलिए हमारी चढ़ती कला है। अगर बुद्धि योग बाप के साथ नहीं लगाएंगे तो जरूर नीचे ही गिरेंगे। बाप को याद करते हो तो ऊपर चढ़ते हो, तो हम क्या करते हैं, हम बाबा को याद करते हैं परम धाम में, तो हमारी बुद्धि जाती है ऊपर। तो बाबा कहते हैं इसलिए आत्मा भी ऊपर बुद्धि भी ऊपर। तो बाबा कहते हैं बाप को याद करते हो तो ऊपर चढ़ते हो, हमारी कलाएं भी ऊपर चढ़ती हैं। मेहनत है बहुत, परंतु बच्चे गफलत करते हैं, केयरलेस होते हैं। हम धंधे में बाप को और नॉलेज को भूल जाते हैं। माया तूफान में लाती है, फलाना ऐसा है, यह करता है, यह ब्राह्मणी ऐसी है, इसमें यह अवगुण है। अरे इसमें तुम्हारा क्या जाता है? सर्वगुण संपन्न तो कोई बना नहीं है। कोई का अवगुण न देख गुण ग्रहण करना है। हमें क्या बनना है? होली हंस बनना है। किसी की defects नहीं देखनी है, किसी की कमी कमजोरी नहीं देखनी है। बाबा क्या कहते हैं, कोई का अवगुण न देख गुण ग्रहण करना है। अवगुण देखो तो मुंह मोड़ लो, देखो अगर किसी का आप देखे भी सही तो भी बाबा कहते मुख मोड़ लो। मुरली तो मिलती है, वह सुनते धारण करते रहो, तो अपना माइंड दूसरी तरफ लगा लो बाबा की मुरली की ओर। बुद्धि से समझना है यह बाबा की बात बिल्कुल ठीक है। जो बात ठीक न लगे छोड़ देनी चाहिए। पढ़ाई से कभी रूठना नहीं चाहिए, क्योंकि कोई ऐसा एस्पेक्ट होता है जो कभी-कभी किसी ब्राह्मण बच्चे को ठीक नहीं लगता है, तो बाबा कहते हैं उसको छोड़ दो, उसको एक बाजू में रख दो। लेकिन दूसरा इतना बाबा इतनी पेज, तीन-तीन पेज भर के इतनी मुरलियां हर रोज बाबा देता है, तो उसमें तो कितनी चीजें होती है जो हमें बहुत अच्छी लगती है, तो बाबा के उसको पकड़ के बैठो। तो बाबा कहते हैं पढ़ाई से कभी रूठना नहीं चाहिए। ब्राह्मणी सेवा पढ़ाई से रूठना गोया बाप से रूठना। ऐसे बहुत बच्चे हैं जो फिर सेंटर पर नहीं जाते हैं। भल कोई कैसा भी है, तुम्हारा काम मुरली से है। मुरली जो सुनाए उनमें से अच्छी अच्छी पॉइंट्स धारण करनी है। किसी से बात करने में मजा नहीं आता तो शांत करके मुरली सुनकर चले जाना चाहिए। बाबा कहते वहां कोई बैठ के गपशप तो नहीं करनी है, सेंटर पर जाते ही है शांति का वाइब्रेशन पाने के लिए और वहां शांति का वाइब्रेशन बनाने के लिए। तो बाबा कहते हैं वहां किसी से मजा नहीं आती है किसी ब्राह्मण आत्मा के साथ, तो कोई बात नहीं, शांत करके मुरली सुनकर चले जाना चाहिए। रूठना नहीं चाहिए कि हम यहाँ नहीं आएंगे। नंबरवार तो है।
यह भी अच्छा है जो सुबह को तुम याद में बैठते हो, माना अमृत वेले में। बाबा आकर सर्च लाइट देते हैं। बाबा अनुभव सुनाते कौन? ब्रह्मा बाबा। जब बैठते हैं तो जो अनन्य है वह बच्चे पहले याद आते हैं, जो स्पेशल बच्चे हैं, जो एकदम तीव्र पुरुषार्थी बच्चे, एकदम सर्विसेबल बच्चे हैं, तो बाबा कहते हैं जो अनन्य बच्चे हैं वह पहले याद आते हैं। भल विलायत में भी है, कलकत्ते में है, कहीं भी हो चाहे, तो पहले अनन्य को याद कर सर्च लाइट देते हैं, क्योंकि वो लोग इतनी सेवा जो करते हैं बाबा के बच्चे। बच्चे तो भल यहाँ भी बैठे हैं, परंतु बाबा याद उनको करते हैं जो सर्विस करते हैं। जैसे अच्छे बच्चे शरीर छोड़ जाते, देखो बाबा कहाँ तक कहता है, जैसे अच्छे बच्चे शरीर छोड़ जाते हैं तो उनकी आत्मा को भी याद करते हैं, बहुत सर्विस करके गए हैं, तो जरूर यहाँ ही नजदीक कोई घर में होंगे, तो उनको भी बाबा याद कर सर्च लाइट देते हैं। तो देखो इतनी अच्छी सर्विस करके जब ब्राह्मण बच्चे शरीर भी छोड़ते हैं तो बाबा उनको ढूंढते हैं, एक्चुअली उनकी आत्मा को याद करते हैं और उनको स्पेशली सर्च लाइट देते हैं कि देखो कितनी अच्छी सर्विस करके गए हैं। है तो सब बाबा के बच्चे, परंतु कौन कौन अच्छी सर्विस करते हैं यह तो सब जानते हैं। कौन जानते हैं? बाबा देखता है। बाबा ने कहा यहाँ सर्च लाइट दो तो देते हैं। दो इंजन है ना, कौन? ब्रह्मा बाबा और शिव बाबा। यह भी इतना ऊंच पद पाते हैं तो जरूर ताकत होगी। कौन? ब्रह्मा बाबा। इतना ऊंच पद पाते हैं तो जरूर उसमें भी इतनी ताकत होगी ना। भल बाबा कहते हैं, माना ब्रह्मा बाबा कहते हैं, हमेशा यही समझो कि शिव बाबा पढ़ाते हैं तो उनकी याद रहनी चाहिए। भले शिव बाबा आते थे ब्रह्मा बाबा में, फिर भी ब्रह्मा बाबा कहते थे कि मेरे को मत देखो, अंदर पढ़ाने वाला कौन है? शिव बाबा है, तो उनकी याद रहनी चाहिए। बाकी यह तो समझते हो, यहाँ दो बत्ती है, बत्ती माना दो आत्माएं हैं एक ही शरीर में, एक है ब्रह्मा बाबा, दूसरा है शिव बाबा। तो यहाँ दो बत्ती है और तो कोई में दो बत्ती नहीं है, इसलिए यहाँ दो बत्तियों के सन्मुख आते हैं तो अच्छी तरह से रिफ्रेश होते हैं। तो ब्रह्मा बाबा और शिव बाबा दोनों बत्ती माना लाइट्स। टाइम भी सवेरे का अच्छा है, स्नान कर छत पर एकांत में चले जाना चाहिए। परसों की मुरली में भी बाबा ने कहा ना, कल या कल की मुरली में कि छत पर चले जाना चाहिए। बाबा ने इसलिए बड़ी बड़ी छतें बनाई है। पादरी लोग भी एकदम साइलेंस में जाते हैं, जरूर क्राइस्ट को याद करते होंगे।
पर गॉड को जानते नहीं, वो क्राइस्ट को याद करते हैं, लेकिन गॉड एक्चुअल कौन है उसको नहीं जानते हैं। अगर गॉड को याद करते होंगे तो शिवलिंग की ही, शिवलिंग ही बुद्धि में आता होगा। अपनी मस्ती में जाते हैं तो उनसे गुण उठाना चाहिए। कौन सा गुण पादरी लोग से उठाना है हमें? फादर से, कि हमें शांति में रहना है। वो चल, चलने भी निकलते हैं, बाबा ने कल की मुरली में कहा ना कि वो चलने वॉक पर भी निकलते हैं, लेकिन सब एकदम पीस क्वाइट में चलते हैं। तो बाबा कहते हैं तो उनसे गुण उठाना है, वो अपनी मस्ती में ही जाते हैं। बाबा ने एक और एग्जाम्पल दिया है, Dattatreya के लिए भी कहते हैं वह सबसे गुण उठाते थे। शास्त्रों में कहीं एग्जाम्पल होगा जहां Dattatreya सबके अच्छे अच्छे गुण उठाते होंगे। तुम बच्चे भी नंबरवार Dattatreya हो, तो हमारा टाइटल आज का Dattatreya है हम, क्योंकि हमें भी होली हंस बनना है, हमें भी मोती चुगने हैं, कंकर नहीं चुगने हैं किसी से। यहाँ एकांत बहुत अच्छा है। कहाँ? मधुबन में। हमें घर में भी एकांत में हम बैठ सकते हैं, जितनी चाहो कमाई कर सकते हो, और खास करके सुबह अमृत वेले में। बाहर तो गोरख धंधा याद पड़ेगा। चार बजे का टाइम भी बहुत अच्छा है, तो जब मधुबन में होते हैं तो बहुत अच्छी याद रहती है बाबा की। बाबा कहते हैं बाहर, बाहर तो गोरख धंधा याद पड़ेगा। चार बजे का टाइम भी बहुत अच्छा है, बाहर कहाँ जाने की जरूरत नहीं है। घर में बैठे हो, पहरा भी है, यज्ञ में पहरा भी रखना पड़ता है। कहाँ? मधुबन में। यज्ञ के हर वस्तु की संभाल रखनी पड़ती है, क्योंकि यज्ञ की एक एक चीज बहुत बहुत वैल्यूबल है, इसलिए सेफ्टी फर्स्ट। यहाँ कोई आएंगे नहीं, समझते हैं यहाँ जेवर आदि तो कुछ है नहीं, क्योंकि मधुबन में कोई जेवर आदि कुछ है नहीं। यह मंदिर भी नहीं है, क्योंकि मंदिरों में क्या होता है, बहुत धन पड़ा होता है, एकदम पैसा होता है। तो बाबा कहते हैं यह मंदिर भी नहीं है। आजकल चोरी सब जगह होती है, विलायत में भी पुरानी चीजें चोरी करके ले जाते हैं। जमाना बहुत डर्टी है, काम महाशत्रु है। कम से कम पुरानी चीजें तो लेके जाते थे पहले के जमाने में, अभी तो हर देखो कितनी कारें ही गायब हो जाती है ड्राइवे से। तो बाबा कहते हैं जमाना बहुत डर्टी है, काम महाशत्रु है, वह सब कुछ भुला देता है। तो तुम्हारा सवेरे एक क्लास होता है एवर हेल्थी बनने का, और फिर यह है एवर वेल्थी बनने का। तो एवर हेल्थी, हेल्थी किससे बनते हैं हम? योग से, बाबा के साथ याद जुटाने से, कनेक्ट करने से एवर हेल्थी बनते हैं। और फिर यह है माना मुरली क्लास है एवर वेल्थी बनने का, क्योंकि मुरली क्या है, पढ़ाई है, और पढ़ाई के बाबा क्या कहते हैं, सोर्स ऑफ इनकम है। इसलिए बाबा कहते हैं बाप को याद भी करना है तो विचार सागर मंथन भी करना है। बाप को याद करेंगे तो वर्षा भी याद आएगा, क्योंकि बाप के साथ तो वर्षा हमेशा जुड़ा होता है, चाहे वो लौकिक बाप हो या पारलौकिक बाप हो।
यह युक्ति बहुत सहज है। जैसे बाप बीज रूप है, झाड़ के आदि मध्य अंत को जानते हैं, तुम्हारा भी धंधा यह है। बीज को याद करने से पवित्र बनेंगे। बीज माना शिव बाबा। चक्र को याद करेंगे तो चक्रवर्ती राजा बनेंगे, अर्थात धन मिलेगा। राजा विक्रम और राजा विक्रमाजीत दो संबंध मिक्स कर दिए हैं। तो राजा राजा विक्रमाजीत कब बनते हैं? जब हम सतयुग में होते हैं, हमें विकर्म कोई होता ही नहीं हमसे, इसलिए हम विक्रमाजीत होते हैं वहां। और राजा विक्रम का आया द्वापर से। तो बाबा कहते हैं सब दो संबंध मिक्स कर दिए हैं। रावण आया तो विक्रम संबंध शुरू हुआ, डेट बदल गई। तो रावण कब से आया? द्वापर से। वह चलता है एक से ढाई हजार वर्ष, फिर चलता है अनदर ढाई हजार से पांच हजार वर्ष तक। हिंदुओं को तो अपने धर्म का पता नहीं है। तो पहला चलता है पहले ढाई हजार वर्ष तक, कौन सा वो? विक्रमाजीत। और दूसरा विक्रम विक्रम संवत, वो होता है द्वापर से लेकर कलयुग के एंड तक, तो वो ढाई हजार, तो पांच टोटल हुए पांच हजार वर्ष तक। हिंदुओं को तो अपने धर्म का पता नहीं। यह एक ही धर्म है जो असली अपने धर्म को भूल अधर्मी बने हैं, क्योंकि अपना धर्म भूल गए, इसलिए अलग अलग धर्म में कन्वर्ट हो गए और खुद के धर्म को बदलकर हिंदू नाम दे दिया। धर्म स्थापक को भी भूल गए हैं। धर्म स्थापक कौन है हमारा? शिव बाबा। तुम समझा सकते हो आर्य समाज कब शुरू हुआ। आर्य माना सुधरे हुए सतयुग में थे, अन आर्य अभी है। अब बाप आकर तुमको सुधारते हैं। तुम्हारी बुद्धि में सारा चक्र है। जो अच्छे पुरुषार्थी है वह खुद भी जानते हैं, औरों को भी पुरुषार्थ कराते हैं। बाप है गरीब निवास, गांव वालों को संदेश संदेश देना है। छह चित्र काफी है। बाबा दो तीन दिनों से ये छह चित्रों की बात कर रहे हैं। कौन से? राजयोग के पहले छह चित्र, आत्मा, परमात्मा, गोला, गोले का पिक्चर, त्रिमूर्ति शिव, तो वो सब कुछ वो बाबा कहते हैं वो चक्र का पिक्चर, सीढ़ी का पिक्चर और कल्प वृक्ष का, तो छह पिक्चर होते हैं। तो बाबा कहते हैं छह चित्र काफी है। चौरासी के चक, चक्र का चित्र बहुत अच्छा है, उस पर अच्छी तरह समझाओ। परंतु माया इतनी प्रबल है जो सब कुछ भुला देती है। यहाँ तो दोनों लाइट इकट्ठी है। कहाँ? मधुबन में, ब्रह्मा बाबा और शिव बाबा। एक बाप की एक इनकी, दोनों जबरदस्त है। माना बाप की माना शिव बाबा की और एक इनकी माना ब्रह्मा की, दोनों जबरदस्त है। परंतु यह कहते हैं तुम एक ही जबरदस्त लाइट को पकड़ो। कौन? ब्रह्मा बाबा कहते हैं कि दोनों लाइट है जबरदस्त, लेकिन फिर भी ब्रह्मा बाबा कहते हैं तुम एक ही जबरदस्त लाइट को पकड़ो, माना शिव बाबा को पकड़ो।
सब बच्चे यहाँ भागते हैं, समझते हैं डबल लाइट है। बाप सन्मुख सुनाते हैं। गायन है, तुम ही से सुनूं, तुम ही से बोलूं, परंतु ऐसे नहीं, यहाँ बैठ जाना है। तो अब हम कहते हैं, बाबा कहते हैं ना, लिखते चलते फिरते उठते बैठते खाते बस बाबा को ही याद करो, लेकिन उसका मतलब बाबा कहते हैं यहाँ नहीं बैठ जाना है, माना मधुबन में नहीं बैठ जाना है। आठ रोज काफी है, माना राजयोग का जो सात आठ दिन का जो कोर्स होता है, बाबा कहते हैं वो काफी है। अगर बिठा दे तो ढेर हो जाए, क्योंकि सभी वहां बैठ जाएंगे, सभी वहीं सेटल हो जाएंगे। तो इसलिए बाबा कहते हैं वो लॉ नहीं है। ड्रामा अनुसार सब कुछ चलता रहता है, परंतु तुमको आंतरिक खुशी बहुत होनी चाहिए। वह खुशी उन्हें होती जो आप समान बनाते हैं। प्रजा बनावे तब राजा बने। तो हम जो सीखते हैं बाबा से वो दूसरों को सिखाना है, हम जो धारणाएं कर रहे हैं दूसरों को भी करानी है। तो बाबा कहते हैं प्रजा बनावे तब राजा बनेंगे ना, वरना हम राजा बन के किस पर हम राज करेंगे। पासपोर्ट भी चाहिए, पासपोर्ट कौन सा? पवित्रता का। बाबा से कोई पूछे तो बाबा फट से कहते हैं अपने को देखो, मेरे में क्या अवगुण है। स्तुति निंदा सब सहन करना पड़ता है। जो यज्ञ से मिले उसमें खुश रहना है। ये मधुबन वालों के लिए बाबा कह रहे हैं, जो यज्ञ से मिले उसमें खुश खुश रहना है। यज्ञ के भोजन से तो बहुत लव चाहिए। ब्रह्मा भोजन समय प्यार है ना। संन्यासी थाली धोकर पीते हैं क्योंकि उनको भोजन का महत्व है, माना उनको भोजन की बहुत वैल्यू होती है, इसलिए वो थाली भी खाना खाने के बाद थाली भी धोकर पी जाते हैं। तो बाबा कहते हैं उतनी उन लोगों को वैल्यू होती है, इंपॉर्टेंस होता है खाने का। समय ऐसा आना है जो अनाज भी ना मिले, तो ऐसा समय भी आएगा। तो सब कुछ सहन करना पड़ता है, तब पास हो सकेंगे। अच्छा, मीठे मीठे शिकिलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते और हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते। शुक्रिया बाबा, थैंक यू बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार है, पहली पॉइंट है, किसी में भी कोई अवगुण दिखाई दे तो अपना मुंह मोड़ लेना है। पढ़ाई से कभी रूठना नहीं है। Dattatreya मिसल सबसे गुण उठाने हैं। दूसरी पॉइंट है, बाहर से बुद्धि निकाल अंतर्मुखी रहने का अभ्यास करना है। बुद्धि जितनी हो सके अपने अंदर में ही रखो, बाहर निकालो ही मत, क्योंकि जितना काम होता है उतना करना करना पड़ता है, लेकिन उससे बाहर ज्यादा इंटरेस्ट बाहर में मत रखो, क्योंकि वहां कलयुगी दुनिया है। बाबा कहते हैं ना, जो कुछ इन आंखों से देखते हो वो सब विनाश होने वाला है, इसलिए उसमें ज्यादा बुद्धि मत लगाओ।
धंधे धोरी में रहते देही अभिमानी रहना है, बहुत बातचीत में नहीं आना है। वरदान है आज का, ईश्वरीय सेवा के बंधन द्वारा समीप संबंध में आने वाले royal family के अधिकारी भव। तो ईश्वरीय सेवा के बंधन द्वारा माना जब हम सब ब्राह्मण मिलकर ईश्वरीय सेवा करते हैं तो बाबा कहते हैं उस द्वारा हम समीप संबंध में आते हैं, लेकिन वो यहाँ के लिए नहीं, कहाँ के लिए? सतयुग में royal family के अधिकारी भव। माना फ्यूचर में हम royal family में साथ में आएंगे। तो बाबा डिटेल में समझाते हैं, ईश्वरीय सेवा का बंधन नजदीक संबंध में लाने वाला है। जितनी जो सेवा करता है उतना सेवा का फल समीप समीप संबंध में आता है। क्लोज हो जाते हैं ब्राह्मण ब्राह्मण भी, लेकिन क्लोज होने का मतलब ये नहीं कि उसमें भी लौकिक रिलेशन हम बना दे, नहीं, अलौकिक रिलेशन ही रखना है। तो बाबा कहते हैं यहाँ के सेवादारी वहां की royal family के अधिकारी बनेंगे। जितनी यहाँ हार्ड सेवा करते हैं उतना वहां आराम से सिंहासन पर बैठेंगे, और यहाँ जो आराम करते हैं वह वहां काम करेंगे, सतयुग में जाकर भी काम करेंगे। एक एक सेकंड का एक एक काम का हिसाब किताब बाप के पास है। तो अगर हमें अगर ऐसा लगे कि मैं तो सेंटर पर जाकर झाड़ू लगाती हूँ या सेंटर पर जाकर मैं तो बर्तन धोती हूँ या बर्तन धोता हूँ, तो बाबा कहते जितना यहाँ का हार्ड काम, हार्ड सेवा, उतना वहां माना सतयुग में आराम से सिंहासन पर बैठेंगे, और यहाँ जो भी आराम करते हैं वो वहां काम करेंगे, क्योंकि एक एक सेकंड का एक एक काम का हिसाब किताब बाप के पास है। स्लोगन है, स्व परिवर्तन द्वारा विश्व परिवर्तन का वाइब्रेशन तीव्र गति से फैलाओ। स्व परिवर्तन, हमें दूसरों को परिवर्तन करने नहीं जाना है, पहले हमें क्या करना है, अपने आप में परिवर्तन लाना है। इसलिए स्व परिवर्तन द्वारा विश्व परिवर्तन का वाइब्रेशन तीव्र गति से फैलाओ, क्योंकि हमें जितना परिवर्तन आएगा हमें देख दूसरों में भी आएगा। अच्छा, तो बाबा की मुरली पूरी होती है। दो मिनट बाबा का ध्यान करके हम मुरली पूरी करते हैं।